आज के कामी बूलते हैं कि तो पुझे पूसरा पोलते हैं जेरकम परसिती आचे आज के जरकम हमार सामने जे चैलेंजर जे शिनाफिया जो है उसको सामना करने के लिए ये जरूरी है कि संक्षिप में मैं आज आपके सामने हिंधी में बोलूगा सबसे पहली बात यह है कि मेरी तरफ से हमारी पार्टी की तरफ से मासवादी कम्मिनिस पार्टी की पूरी देश के अंदर हमारी पार्टी की तरफ से आप सब को हमारी करांतिकारी लाग सलाम की आज इस आतंग के समय में भी इतने बड़े तादात में आप इस मैज़ार में आए हैं ये हमारे लिए हैं आप सब को हमारी लाग सलाम पिछले जब से बाजबा आई 22 हमारे कॉमडेडों की हत्या हुई है पिछले हमारे पार्टी की कॉंफरेंस के समय से लेकर आज तक 17 हमारे कॉमडेडों की हत्या हुई है अपने आफिसेस को जला दिया आफिसेस को नश्ट किया कॉमडेडों के घरों के उपर हमला किया धमकिया दी चिनौर लड़ने से नॉमिनेशन फाइल करने से भी रोक कर वो धमकी दे कर उनको जो है बिटा कर कहते हैं कि वो जीत गए बाजबा ये सब आतंग और हमला होने क बावजूद वो समझते थे कि अब फिर लाल जंडा फिर वापस नहीं आएगा त्रिपरा में और लोग कोई वामपंदियों के साथ नहीं रहेंगे वो भूल जाते हैं ये लाल जंडा इसलिए लाल है क्योंकि हर इंसान के अंदर जो खून बहता है हर हमारे शहीद जो होता है उसका खून जो बहाया उन लोगों ने हमारे दुश्मन उन सब लोगों के खून का रंग लाल होता है तो इस लाल जंडे को कोई नहीं मिटा सकता जब तक इंसान के अंदर लाल खून बहता है याद रखिए हम वो है कॉमिनिस्ट हम वो है कॉमिनिस्ट जो मौट से डरते नहीं क्योंकि हम मर कर भी मरते नहीं हम जिन्दा रहेंगे और हमारे दुष्पन को लड़कर उनको जो हम हराएंगे और यह है त्रिपुरा की परंपरा खाया जाता था एक छोटा सा नौर्थ इस्ट के अंदर एक प्रदेश है उसके अंदर क्या कर सकती है वामपंति और ये लाल जंडे लेकिन हमारे त्लिवना के अंदर जो वामपंति सरकारे रही। पहले कौँपेज जक्रवर्ती, उसके बाद कौँपेज मानिक सरकार, इन सरकारों की उपलम्द्यां, सरकारी यहां बढ़ोगे पोतावें, ही आप देखोगे सबसे पिछड़े वे निरक्षत प्रांत के अंदर अगर कोई एक ऐसा प्रदेश है आज अपने भारत के अंदर जो केरला को टक्राओ देता है कि सबसे ज़्यादा सिक्षर्ता सबसे ज़्यादा पढ़ाई सबसे ज़्यादा लोग जो स्कूल जाते हैं प्लब्दी है नासर्विय भूमिसुदा अरे राश्ट्री आंदोलन के समय से त्रिपरा की परंपरा रही है कि देश की आजादी के लिए त्रिपरा को भी जोडते वे त्रिपरा को भी जोडते वे अपने हिंदुस्तान के अंदर उसके लिए उस समय जब देश के अंदर बट्वारा हो रहा था त्रपड़ा को भारत के साथ रखने के अंदर यह वाम्पंति अंदोलन और यहां पर उपजाती लोगों के नेतृत देते वेश वह अंदोलन इसका बहुत बड़ा भूविका रहा था एक क्रांतिकारी विरासत है तुर्पड़ा के लोगों की आप जो प्रसकार को और भाजपा अगर आप निश्पक स्तरिके से चुनाओ कराओगे बिना हिंसा के और जंत्राउनतिक तरीकों से आईए आप रुखें अपनी बात जंता के सामने हम रखेंगे अपनी बात और जंतको चुनने दीजिए कौन वो चाथे हैं कौन नहीं चाहते हैं भाजपा हरेगी वामपंदी जीतेगी और फिर से वामपंदी सरकार जो गईया पर बन पाएगा अगर वो माहूर लाना है तो आज इस हिंसा के खिराब लड़ना है वो माहूर लाना है हम लड़ेंगे इनको जनतांत्रिक तरीके से हम लड़ेंगे हमारी जनतांत्रिक व्यवस क्या है इनका पूरा का पूरा उद्देश उसी सम्मिधान को द्वस्त करें उसी सम्मिधानिक अधिकारों को खतम करें और लोगों के सामने हिंसा नफरत और उसके आधार पर डरा कर लोगों को अपनी समर्तन में हासिल करने की कोशिश करें इसके बावजूद आज क्या हो रह में क्या हो रहा है मंजाब में क्या हो चूनाwn नारी इसे पहले चुनाओ हुए थै आप के तमिलणाडों में आपके हेला में आपके भंगाल में ऊबम्याननं और सब यह को हारना पड़त और इस पार वियुट्टर प्रदैश के अंदर संके skate यही प्रदार मंत्री बहुत यात्रा कर रहे हैं बहुत सरकारी पैसे से सरकारी प्लेन लेकर सरकारी गाड़ियां लेकर अपने चुनाव प्रचार कर रहे हैं वो चुनाव प्रचार का क्या है मुख्योत देश आज देश के अंदर बेर्वोजगारी बहुत बढ़ गई हमारे इसका बहुश्य इस नौजवान को अगर हमां आज नौगरी देते और देने के लिए देश के अंदर साधनों की कोई कमी नहीं है कि इंदर सरकार वो वो पप्लिक इंवेस्टमेंट करें वो जो है निवेश करें जो सड़के चाहिए हमें जो अबारेंडिये सिचाई के जो सुविधा चाहिए हमारे इंफ्रेस्ट्रेक्चर के लिए उसको बनाए करोण हमारे नोजवानों को नोगरिया मिलेगी और वो नोजवान जब अपना तंखा जो है खर्च करने लगेगा ये बंद बड़े खारकाने सब खुलने लगेगे आर्थिक विकास भी होगा लोगो लोगों की जान बचा सकते हम लेकिन आज वो काम नहीं कर रहे हैं क्या कर रहे हैं देश की जो लितने भी साधन है उसकी लूट मची हुई है सब देदेते हैं जो नारा जो लगा है दो है हमारे प्रदान मंत्री के जो मुख्य दोस्त जो बड़े-बड़े-बड़े हमारे देश के पुझी पती है सब चीज हमारे देश के अंदर उनके हाथों में जाता है सब एरपोर्ट क्या उनके एक दोस्त के हाथ में सब हमारे पोर्ट यानि जो बंदर का पानी के साथ जुड़ेवे पोर्ट है वो सब उनके हाथ में जाता है देश के अंदर पूरा संपत्ती के उपर आज लूट मची वी है और ये लूट जो है वो बेचा जा रहा है आज हमारे बड़े पूजिपतियों को जो हमारी संपत्ती है आज जो नीजी करन हो रही है हर संस्ता की देश के अंदर लाखों के तादाद में हमारे देश के अंदर मुलाजिम और हमारे द देश के अंदर मजदूरों के नौकरी की चटनी हो रही है चटनी हो रही है पब्लिक सेक्टर के अंदर और ये पब्लिक सेक्टर आज मोदी साब को और भाजपा को ये बताना पड़ेगा बड़ी जोर से भैस देश का पब्लिक सेक्टर देश की आर्थिक संपत्ती का मालिक सरकार जो आता है प्रदानमंत्री जो आते हैं और जो जाते हैं वो प्रदानमंत्री और वो सरकार सिर्फ मैनेजर हैं संपत्ती के मालिक नहीं है अगर कोई मैनेजर बिना मालिक के अनुमती के संपत्ती बेशना चाहता है तो जो आज जो लोग है जो मालिक है इस संपत्ती के वो लोग इस मैनेजर को बदल कर, नया मैनेजर ले आएगे, और ये बदलाव करना जो है, आज जरूरी है, क्रिप्रा के अंदर और भारत के अंदर, तो लोगों की समस्यों के उपर एक शब्द नहीं बोलते प्रतार मनते इस शुनाव पर इचार मते, सिर्फ जो बोलते हैं, वो बोलते हैं नफरत पैदा करना, कई पर हो गया हिजाब, कई पर हो गया 80% और 20% हिंदू-मुसल्मान के बीच में, और हिंदू-मुसल्मान के बीच में ये दुरूबी करन करते वे, ये नफरत फैलाते वे, कभी हो जाता शम्शान घाट और कबरिस्ता और कभी हो जाता है सब भाजपागे राज्यों के अंदर ये कानून बना दिये गोरक्षा के नाम पर या लवजिहाद के नाम पर किसी ना किसी बहाने से बत्वारा करोट फूट डालो लोगों के पीश पे ये फूट ये सिर्फ हिंदो मुसल्मानों के बीच पे ये नहीं है आज ये फूट हर अल्पसकितों के साथ हो रहा है हमारे दलित भाईयों के उपर देखो बाईयों के उपर देखो अत्याचा जिस तरीके से गोर अपरा उत्तर प्रदेश के इंदर हमने देखा धलित हमारी बहन के साथ जो बीच साल की भी नहीं थे उसके साथ बलाद करकरके उसका खून कर दे रहा हर बाई उस तरीके से अत्याचाच जो है हमारे दलितों के उपर होती है हमारे मुसल्मान भाई बहनों को उनको किस तरीके से उनके उपर इस नफ्रत और हिंसा पैदा फैला रहे हैं जिसके चलते वे कि भारत के नागरिक है या नहीं है उसके उपर जो है प्रशन चिन उठाते हैं और इसका नेत्रित कौन करता है देश का प्रदान मत्री आज हमाने देश के अंदर आजवासियों के उपर उपजातियों के उपर लड़ लड़के इस लाल जंडे ने लड़ लड़के इस लाल जंडे ने Forest Rights Act यानि आपके जंगलों में रहने की अधिकार उपजातियों की उसके लिए कानून बनवाया ये गर्ब की बात है इस लाल जंडे की कि सबसे ज्यादा पट्टा जो दिया गया है पूरे हिंदोस्तान पूरे भारत के इंदर सबसे ज्यादा पट्टा इसका नकानून के चलते वे दिया गया है वो दिया गया है आपके दिपुरा में वामपंदी सरकार के चलते वे और आज वो अधिकारों को द्वस करने पे लगे है हजारों एकड हमारे जंगलों को आज जो है बेच रहे हैं विदेशी पूंजी के लिए बड़े पूंजी पतियों के लिए ताकि वहाँ पर वो कोईले का और बाखी चीजों का ख़दान करें मैं ये करें माइनिंग करें इसके चलते वे लाखों के तादात पर हमारे उबजाती और आदिवासियों को अपना घर छोड़ कर वो जो है बटकना पड़ रहा है यानि दलितों के उपर आदिवासियों के उपर महिलाओं के उपर इन सब पे जो अत्याचा जो बढ़ रहे हैं इनके बारे में क्या है प्रदानमंत्री जी और ये केंद्र सरकार की सुझाओ किस सरीके से समस्यों का हल करेंगे उसके उपर एक भी बात नहीं पूरी की पूरी बात होती है कि एक दुवी करन पैदा करो एक दुवी करन पैदा करो ताकि एक सांप्रदा एक वोट बैंक का वोट बैंक का जो है उसको जो है मजबूत करे सबसे गंदा आज कोई वोट बैंक पॉलिटिक्स कर रहा है देश के अंदर वो है भाजपा और हमारे प्रथानमंत्री और ये वोट बैंक पॉलिटिक्स के चलते वे लोगों की एकता को डोड़ कर वो अपनी स्वार्थ के लिए अपनी भारत और भारत के समिधान को ही वो द्वस करने जा रहे द्वस किये जा रहे और सब संस्ताओं के उपर आज पहले क्या होता था याँ पर अगर निर्वाचन होते थे आपके त्रिप्रणा के अंदर ये कई वे देश में कोई भी गलत भाषन अगर किसी ने बोला निर्वाचन में एलेक्शन कमिशन फारण उसमें कारवाई लेती आज नफरत भरावा नफरत भरावा भाषन जो है कई सारे हो रहे हैं उत्तर प्रदेश पे हमारे अल्पमत के सवधाई के खिलाब हमारे उसमें भाईयों बेहनों के खिलाब लेकिन एक पर भी कारवाई नहीं एक पर भी कारवाई नहीं लेती है लेक्शन कमिशन आपके कोट कचेरी सुप्रीम कोट पे तीन-तीन साल से पड़ा हुआ है कि वो तीन सो सत्तर धारा खतम करके जो जमून केश्मीर को द्वस्त कर दिया था वो उसके नाच्य को क्यों किया क्योंकि एक मात्र एक मात्र मुस्ब्मान मिजॉरिटी स्टेट है पूरे देश के अंदर तो उसको जो है आप जो है उसको खतम करो वो देश है और ये केश पड़े वे हैं नाकरिक्ता की कानून के उपड़ या वो जो पैसे इकटा कर रहे है आज जो एक राजनीतिक ब्रस्चाचार को जो बड़ावा दे रहे हैं इलेक्टरिल बॉन्स के चलते वे लाको करोडो रुपए भाज़पा ने इकटा कर रिया जो खर्च करते हैं यहाँ पर आपके चुनाओं के समय पर ये सब के अजबड़े हैं कजरी पर सुनवाई शुरूरी हुई पर्लमेंट को ही ठीक डंग से चलने देते अपनी भॉवत के इसाब से कानून दना देते यानि सम्मिधान और सम्मिधान के संसे इन संस्राओं को खतम करने का पूरा का पूरा कुश्च तो आज ये समय आ गया इस सवाल को लेकर आज हमें भारत को बचाना है तो ये मोधी सरकार को दिली के गटी से उतारना होगा वरना हमारी भारत और सम्मिधान को हम नहीं बचा पाए आज त्रिपुरा को बचाना है आप त्रिपुरा को बचाना है और त्रिपुरा के अंदर जो भी आपने उपलमदियां आपकी रही है वापन्ति सरकार के चलते वे उन उपलब्दियों की रक्षा करनी है आज भाजपा की सरकार को दिपुरा से हटा अकर फिर से वापन्ति सरकार ले आने के अलावा और कोई चारा नहीं है दिपुरा के लोगों के सामने और उसके लिए आज परितीबंद है मांक्सवादी कमॉनिस पार्टी इसलिए आज जो यहां पे जो हो रही है हमारी राज्ट के सम्मेलन जो दो दिन का सम्मेलन कल सुभे से जो शुरू होनी है कि आज की वर्थबान परिस्थितियों में ठोस रूप से किस सरी के से आज त्रिपुरा के अंदर यह जो चैलेंज है हमारे सामने कि जो कभी सुना नहीं तरिपुरा को है उप जाती और आपके मिजॉरिटी आपके बाकी लोगों के बीच में जो एक था जो वामपत्री ने जो बना रखा जो सुरक्षा जो सुरक्षा जो हमारे अल्प सकितों के लिए है और खासतार सर्व मुस्लमन भाई बह जैनों के लिए है वो सुरक्षा की आलाद आज उस सब को द्वस्त किया जा रहा है अरे आज भी बंगला देश में अगर आप चले जाएंगे बंगला देश की मुक्ति के लिए अगर किसी का नाम वो लेते हैं और वहां के प्रदानमंत्री शेक हसीना वो खुदाई थी यह आपर आपके अगर तलाब हैं क्यों ये आपको सबको द्रनेवाद dripping के लिए किस तरीके की सवर्दंत्रिप्रा के लोगों के और्त्रिप्रा की सरकार उस समयंगे वांपत्ती सरकार से मिला हांगे दिसी और मानिक सरकार के साथ यानि कमर्द्रिक के साथ GABA कि की दायरा कभी इस लाजजंटे उस तरीगे से बत्वारा कवी नहीं करते हैं. हम हैं, तो हम इनसान हैं. इनसानिएत का एक ही कड़ा होता है इनसान का वो है इनसानियत. और वो इनसानियत जो भी आपके मथब हो. इनसानियत के आधार पर सरकार को और प्रिशासन को चलना है. और उस तरीके की वादावरन लाना है आज तो आपको आज फिर से जुटगर इतनी बड़ी तादाद में जो आप आए है ये अपने आप में संकेत है अभी कौम ने जितन जवरी हमें बता रहे थे कि कई हजारों के तादाद में साथी जो आना चाहरे थे इसराइली के वो अभी भी आने रहे दिया जा रहा है उनको रेलवे स्टेशनों में, बस्टैंडों में, बसों में और बसे जो गिलाए पे भी लिये थे उन सब को जो है कैंसल किया जा रहा है ये सब होने के बाउजो डराने के बाउजो धमकी देने के बाउजो हिंसा के बाउजो इस तादाद में जो आप यहां पे आये है ये हमारे लिए एक प्रोटसाहन है पूरे हिंदुस्तान के लिए कि त्रिपुरा की जनता आज दुड़ता है उनके अंदर आज निश्चित कर चुकी है कि आज त्रिपुरा के अंदर ये हिंसा और नफरत की वातावरन नहीं चलेगी आज फिर से जनतांत्रिक आधार पर समिधानिक विवस्ता को बुनर कायम करेंगे और उसके लिए भाजपा को हटाएंगे और वामपंदी सरकार को ले आएंगे ये जो विश्वास जो आज इसराइली में जो नज़रा रही है ये प्रेरना है पूरे हिंदुस्तान के लिए सब जगें लोग लड़ रहे हैं हर शुनाओ के अंदर आज लोग लड़ रहे हैं पाजपा के लाफ और जो बरबादी जो की जा रही है हमारी अर्थव्यास्ता की लोगों की जिन्दगियों के साथ और आज तक खिलवाड हो रहा है सुप्रीम कोड के दबाव में आकर पचास हजार रुपे हर परिवार को देने की बात के लिए सरकार को मानना पड़ा जो पहले नहीं मानती थी जा उस परिवार के अंदर कोई इस करोना कोविड महामारी से कोई एक उस परिवार के अंदर जो जिनके जान जली गए उन लोगो पचास हजार रुपे मिले आज क्या कर रही है सरकार कितने लोग मरे हैं अपने देश के अंदर उसको सही डंग से नहीं दिखा रही है ताकि ये पैसे बचा नहीं है ये है सरकार के इंसानिया कितने मरे हैं उसका सही आगड़ा आज तक ये सरकार देती नहीं आगड़ा देती है कुछ पांच शे हजार की और बार्ती है पचास-पचास हजार की जैसे उनके सरकार गुजरात में है वो तकरिबन पचास पांच हजार से ज्यादा पांच हजार की आशली आगड़े दिकाते हैं लेकिन असी हजार के करीब तो इस तरीके की सरकार जो देश की संपत्ती और लोगों को राहत देने की जगे वो अपने सर्वायधारों को अपने पूंजी पतियों को देश को लूटने के लिए सुईदा दे रही है विदेश में पूरी की पूरी अमेरिकन सामराजवात के दुम्छलू बनकर एक अपने वहां पर असलियत के आधार पर चलने की जगे फिर दबाव में अमेरिका की दबाव में यानि इस सरकार एक तरह से अमेरिका की दबाव और ब्रदानमंति कूब बड़े मतलब होगा एक किसम से वो बाते मी तो उन्हीं के अंदाज में कहते हैं भारत के अंदर गोड से कीज़े और विदेश जाते हैं तो गांदी जी कीज़े तो विदेश में गांदी जी भारत के अंदर गोड से जी और ये है उनकी असली राजनीती ये है और इसके चलते वे अपनी देश की समयधाने के उस्ता देश की एकता खंडता देश की लोगों की दोजमरी जंदगी इन सब के उपर बहुत बड़ा खत्रा है तो हमारी अपिल आप सबसे यही है कि दिप्रा में ये दो दिन में जो भी नर्ने लेंगे किस तरी के से हमें आगे बढ़ना है उसको आप सभी लोग स्विकार करते वे आने वाले दिलों में जन्ता की एकता के ताकत के आधार पर जन्तानत्रिक तरीकों के आधार पर आज ये कुशासन जो चल रहा है भाजपा की सरकार की इसकी हिंसा इसकी नफरत को हराते वे आज जो है फिर एक कानूनी वेऊस्ता हमारी समिधाने के वेऊस्ता का पुनर निर्मान करेंगे और उसके अंदर इस वामपंती ताकतों को और इस लाल जन्ता को और मजबूत करेंगे जो त्रपरा की लोगों की विरासत है उस विरासत को और आगे ले जाएंगे इसकी पूरी उमीर रखते हुए और इस रैली से ये विश्वास पाते हुए कि ये संबब है और होने वाला है